प्रदेश भर में इन दिनों सड़क सुरक्षा नियमों के प्रति जागरूकता फैलाई जा रही है। यह कार्यक्रम बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने के लिए चलाया जा रहा है। उसी दिशा में क्षेत्रीय अस्पताल Solan में भी आज Kuzzi School से आए चौबीस छात्र छात्राओं को सड़क सुरक्षा नियमों के प्रति जागरूक किया गया। साथ ही उन्हें बताया गया कि अगर कोई दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है तो उसे किस तरह से फर्स्ट एड ट्रीटमेंट दिया जाता है।
जगह छोटी हो गई है थोड़ी।
ऊपर कौन सा हिसाब है किसी
दरवाजा बंद करा दे।
नहीं नहीं ठीक है, ओके सर। मैं दूंगा इधर क्लियर आ रहा है। शॉर्ट के लिए बनानी पड़ती है। एक उनचास सेकंड का शॉर्ट बच गया।
आज यहाँ पर road safety activities के अंडर जो है government senior secondary school Kuzzi के बच्चों को road safety के बारे में थोड़ा बहुत ज्ञान दिया गया है और सबको भी ये साथ के साथ मैसेज है कि जब आप सड़क पर चल रहे हैं, चाहे आप पैदल यात्री हैं या आप अपने वाहन के को चला रहे हैं, तो जो यातायात के नियम हैं उनको ध्यान दीजिए। और गुड्स मार्शल लॉज के अंडर आप जो भी वहाँ पर कभी आपको कोई घायल व्यक्ति मिलता है तो अवश्य उसकी मदद करें। इसके लिए मदद करने पे या आप उसको अस्पताल में या पुलिस वालों को इन्फॉर्म करते हैं तो आपको कोई इस चीज़ के लिए स्पेशली बुला नहीं सकता, या आप बयान देना चाहते हैं तो भी आपका बयान एक ही दिन में लिया जाएगा, ताकि आप अपनी मदद करने के तरीके के लिए जो है आपको कोई व्यवधान ना आए आपके काम करने में। और road safety के अंडर सभी के लिए है कि जो रोड रेज और ड्रंकन ड्राइविंग वगैरह या मोबाइल का इस्तेमाल है, वो सभी से अनुरोध है कि इन चीज़ों से परहेज़ रखें, क्योंकि ये आपके और दूसरे की जान को कम से कम सत्तर या अस्सी परसेंट ज़्यादा रिस्क पे डाल देते हैं। और भारतवर्ष से में जितने लोग एक्सीडेंट में मरते हैं उस वो छत्तीस प्रतिशत है, जबकि हिमाचल का प्रतिशत चालीस प्रतिशत है, क्योंकि यहाँ के जो ट्रेन टेरेन है वो हिली है। तो आप सभी से अनुरोध है कि इन चीज़ों का ध्यान रखें और यातायात नियमों का आप जो है पालन करें। धन्यवाद।
कितने बच्चों को ट्रेनिंग आज दी?
आज यहाँ पर चौबीस के आसपास बच्चे हैं, उनको ट्रेनिंग दी है।
किस तरीके से इन्हें road safety के बारे में समझाया जाए?
इन्हें road safety के जो लॉज हैं, गुड्स मार्शल लॉज हैं और थोड़ा बहुत ट्रायज और जो क्या कहते हैं कैसे फर्स्ट एड करनी है उसके बारे में थोड़ा बहुत ज्ञान दिया गया है।